दोस्तों जैश्य किष्णा जैश्य काली दोस्तों कैसे हैं। एसब करता हूं कि उपश्य सुखी होँगत जोबी मेरे विष्ण हैं हैं। हमेशा positive रहे हैं सकरात्मक रहे हैं दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत अच्छी तिलक लगा करके आप किसी कभी वश्य करन कर सकते हैं बात सुने में बहुत सामाने लग रहे होगी तिलक लगाता कि कैसे करें लेकिन एक चीज़ आपको बता दूँँ कि आपका ये जो हिस्सा होता है जहां पर मात्य पर बिंदी लगाई जाती है मैं थोड़ा सा एक्स्प्लेइन कर दे रहा हूं आप लोगों की कैसे वर्क करें ले talks तो यह जो होता है आग्याचक्र होता है आपने देखा होगा कि तिलक लगाया जाताता है अगर आम मात्य पर नेत्फ्रती थिलक लगाते हैं तो आपका हाग्याचक्र जो होता है अक्ति तो यह एक पावर है बहुत ही। पावड इस NOW होता है। हमिलर्भ चबतों एक काम होले लिव्ड होता है। कि जब आप उस वेक्ति का नाम लेकर के विधी करके तिलक लगाएंगे तो आपके आज्या चक्र से जो energy create होगी यह energy जाके सीधे अगले वेक्ति के आज्या चक्र को down कर देगी मतलब आपने किसी वेक्ति को बहुत importance दे रहे हैं आप किसी को बहुत प्यार कर रहे हैं लेकिन वो वेक्ति उतनी importance आपको नहीं दे रहा है क्योंकि उसका आज्या चक्र स्ट्रॉंग है तो आप क्या करेंगे अपने आज्या चक्र के जरिए जो energy वहाँ भीजेंगे तो उसका आप गया चक्रों वही काम करने के लिए तयार हो जाएगा जो आप चाहते हैं लेकिन इसमें कुछ विधी की जाती है और वही विधी जो बहुत ही प्राचीन और गुप्ति वो मैं आपको दे रहा हूं दोस्तों देखिए मेरे तरब से permission तभी है इस विधी को करने के लिए जब आपकी इरादे नेक हो मकसद आपका जायज हो किसी का नुकसान पहुंचाने के लिए ना करें आपका प्यार सच्चा है तभी आप इस प्रियोग को करेंगे अगर किसी को मिस्यूज करने के लिए प्रियोग करते हैं तो मेरे तरब से बिल्कुल भी permission नहीं है और मेरे प्रियोग को 100% कर सकते हैं प्रियोग को दोस्तों आप सोमवार बुद्धवार शुक्रवार और रविवार इन चार दिनों में कर सकते हैं ठीक है और वशीकरन की क्रिया में दोस्तों एक सबसे बड़ी कंडिशन आती है कि जिस भी वेक्ति का वशीकरन कर रहे हैं उस वेक् वर्क नहीं करेगी जब तक कि उस चीज को से रिमूब नहीं किया जाए ऐसी कंडिशन में दोस्तों यदि आप लोग मेरी है प्रिना चाहते हैं मुझसे विविधी करवाना चाहते हैं तो 100% आपको वर्क करने वाले विधी करके दी जाएगी क्योंकि मुझे पता है काफी लो समागा जाता है और अब दुबारा से देवी देते हैं तो असे फ्रॉड गेस में बिल्कुल भी ना भसें जहां पर आपको 100% असा लगे विश्वासों वहीं पर भसें और हमारे दोर दोस्तों एक घंटे में या एक दिन में कोई भी वशीकरण विधी करके नहीं दी जाती है तांत्र क्रिया होती है बहुत ही जटिल होती है इसलिए साथ ग्यारा इक्की से एक तालिस दिन में वर्ग करती है ठीक है लास इसका जो स्टेज होती है वहती है फुर्टी वन डेज पर्टी वन डेज में कोई रमीडी पूरा 100% रिज़र दिखाती है कोई आगर आपको होले कि एक दिन में तीन दिनों वशी करण करके दे रहे हैं तो बिल्कुल समझेए कि फ्रॉड केस है क्योंकि तांत्र क्रिया के नियम है कि 7 देज से 11 देज 11 देज से 21 और या फिर 41 देज में यह वर्क करती है आज कि जो मैं वीधी बता रहूं आपको यह वीधी भी आपक सब पेसेंस बनाके रखें और एक बार में रिजर्ट नहीं आता है तो दूसरी बार उसे क्रिया को दोहर आए हैं और पूरे विश्वास के साथ में करें आज की वीधी बता रहा हूं आपको लॉंग से करनी है दिन मैं आपको बता दिये हैं सावधानी है कि नॉन वेज नह आपको मिलेगा जानकारी सुरू करने से पहले दोस्तों बता दूं आप लोगे दी मेरे चैनल पर फस्त राइं विजिट कर रहे हैं और आप लोगे इस परकारी जानकारी में इंटरस्ट रखते हैं तो चैनल को जदी से सब्स्राइब कर दीजे और बैल आइकन को प्रेस कर कर दीजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए जब भी कोई खास जानकारियां से परसावित करूंगा आपके काम की होगी तो आप से मिसने होगी आपको आसानी से प्राप्त हो जाएगी और आप उस जानकारी का लाप्राप्त कर पाएंगे और अपनी यदि दोस्तों करते हैं और बहुत सारी सबस्दि और आपको कॉछाक शारे से मिसरा कराते हैं it अनुचाइब से और दोस्तों को होती है 95 परसेंट जो होती है राहुग्रा के वज़े से होती है राहुग्रा को यह अपने बर्चाट में बैलन्स कर लिया जाए तो अनस्पेक्टेड धन रुपिया पैसा सफलता सब कुछ मिलना सुरू हो जाती है 95 परसेंट तक प्रॉब्लम्स का मिल जाता है और हमारे दोरा बर्चाट में राहुग्रा को बैलन्स करने के लिए 18 दिन की शावर मंत्रों के तौर एक विसेश पूझा की जाती है जो आपके बर्चाट में आपके नाम माता पिता के नाम दैदाजी के नाम फोटो संकल्प के जरिए आपके बर्चाट में पर्चाट करा तो आपके अप्ने कंशर्ट कर सकते हैं ठीक है और ने अब बता रहा हुं किसी भी समय कर सकते हैं इन 4 दिनों में सुभा साम रात जब भीthy अबको मिलता है किसी समय कर सकते हैं लेकिन प्रियोग करेंगे एक आत्न कमरे में बैठके ईक scout आ सख एकदम पॉस्टिव हो करके सकरात्मक सोच कर रखके विश्वास के साथ मिस्प्रयोख करना है आपको लेना है 21 लॉंग फूल वाली ठीक है फूल वाली विल्कुल अखंडिक जिसमें फूल लगा हो और भीम सेनी कपूर या बरास सुद्ध कपूर लेंगे तब ही रेमिडी व पीतल घर के किसी एकांत कमरे में बैढ जाएं नीचे आसन लगाएं सिर्फ कपड़ा रहें सामने पट्रा बिछाएं पट्रा की ऊपर कपड़ा बिछा दें तांतरिक रहा होती हैं जमीन पर बैठ कर नहीं की जाती हैं और खुद भी जमीन पर ना बैठे और नाहीं सामिक् एक घी का दिया जलाना है, अब सामने आपको क्या करना है, जो पीतल के पात्र में, मिट्टी के पात्र में, आपको कपूर को प्रजुलित कर देना है, कपूर आपको जला देना है, कपूर जब जलने लगे, तो एक फूल बारी लॉग उठाएंगे, अंगुठे से और रेंग ठीक है ओम क्लीम अमुक के जब इसका नाम लेंगे वस्सम्कुरु स्वाह और उसमें आपको रात में जल्दियों कपूर में इसको डाल देना है ऐसे करके एक एक लॉंग में मंत्र पढ़ेंगे और कपूर में डालते जाना है कपूर में लॉंग जलने लगेगी जब तक लॉ जाब करते रहेंगे कपूर पूरा जल जाता है एश बन जाती है राख एकदम ठंडी हो जाती है किसी भी चीज में कोई डिब्बी बगरा में इस राख को एकत्रित करके आपको रख लेना है ठीक है अब यह राख आपकी साधारन राख नहीं है यह मंत्र से अभिमंत्रित हो जाती है अब यह बहुत ही आसाधारन राख बन चुकी है इसको ठाकर करें किसी विवेक्टि की नजर नहीं पढ़नी चाहिए किसी और विक्ति ने इसको छेदिया तो इसकी जो भी एनरजी है उखातम हो जाएगी तो आपको सुरक्षित रख लेना है आप दूसरे दिन से जैसे सोम बार को किया तो मंगल बार को नहाने के बाद में जो भी पूजा पाठ करते हैं वो सब करने के बाद में छोटा सा तिलक आपको लेना है ठीक है कहीं भी एकांत कमरे में खड़े हो जाए थोड़ा सा तिलक निकाले ओम क्लीम नमहा उस विक्ति का ध्यान करते हुए और माते में इसका तिलक लगा लेना है कंटीनियो दोस्तों 21 डेज तक आप उस तिलक को लगाईए अगर आपका कंसंटेशन पापर अच्छा होगा बिलीफ सिस्टम अच्छा होगा 7 डेज में देखेंगे दोस्तों आपके आज्या चक्र के एनरजी उसके आज्या चक्र को दाउन कर देगी और वो कहीं न कहीं जैसा आप सोच रहे हैं वैसा आपके तरफ अटेक्ट होना शुरू हो जाएगा आप से मिलने के लिए बेचेन हो जाएगा जब तक यह राख चल रही है तब तक इस राख को लगाते रहेंगे इस राख को फेकना नहीं है नित्य प्रत अगर चक्र डाउन होके आपके तरफ अट्रेक्ट होना शुरू हो जाएगा बहुत ही पावर्फुल वैमेडी है आप इसको पूरे विश्वास के साथ में आजमार करके देख लिए कंडिशन वही होती है दोस्तों कि मैंने यदि आप केसी वेक्ति पर बहुत सारी नेमेड कि ऐसी कंडिशन में दोस्तों आप यदि मेरी हैप दिना चाहते हैं अगर ट्रस्ट है तो आप मुस्से विधी करवा सकते हैं आपको हंडेट परसंट वर्क करने वारे विधी करके दी जाएगी और मैं यह नहीं बोलूँगा कि तीन दिन में आपको सेवन डेज इलाइवन तक नसा अपनी गुद्धि कराया जासकते हैं किसको विधी आठी जासकते है कोई यह समझ है ना रहे हो नीचे कमेंड बॉक्स सकते हैं जैकारी दोस्तों काफी आच्छी है DONईसरीकष्ना जैशिकाली जरू लिखें इससे मात्हानी साथमया है जया सबसर करकें करें च्छत करा कि तो वाट समझार करा सकते हैं आठरा दिन में आपको अमेजिंग चैंजे नजर आएंगे ऐगे आज के दिटनी दोस्तों मिलते फिर नेक्स्ट वाले वीडियो में तब तक मैं जैस्रीकिष्णा जैशिकाली आप और आपका परिवार हम इस सुस्थ्रे, सुखी रहें, सम्पन रहें हम इस सब positive रहें, सकराप मचें जैस्रीकिष्णा जैशिकाली ब्लाइजिंग्स हमें सब्रों के साथ में